नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, इतिहास की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, उम्मीद है कि आप अपने घरों पर कुशल एवं स्वस्थ होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज हम आपके बीच कक्षा आठवीं की पुस्तक हमारे अतीत भाग तीन में संकलित चौथे अध्याय, जिसका नाम आदिवासी,दीकु और एक स्वर्णिम युग की कल्पना है, इसका बहुत गहनता और सरलता से अध्ययन करेंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हो कि आदिवासी समाज हमारे समाज का महत्वपूर्ण हिस्सा है। यहाँ पर आप जो दो तस्वीरें देख रहे हैं, ये आपको आपकी पुस्तक और उसमें सम्मिलित अध्ययन सामग्री से अवगत कराती हैं। जैसा कि अध्याय के नाम से ही ज्ञात होता है कि इसमें हम आदिवासी की ज़िंदगी के बारे में जानेंगे। बच्चों, आदिवासी कौन हैं, ये क्या काम करते हैं, इनका जीवन शैली कैसी है तथा ये किस प्रकार से अपनी जीवन प्रक्रिया या अपने समाज में अपना जीवन व्यतीत करते हैं, इन सभी बातों का आज इस अध्याय में हम अध्ययन करेंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हो कि हमारे देश में ब्रिटिश शासनकाल भी बहुत लंबे समय तक चला है, लगभग 200 सालों तक रहा है। तो आदिवासियों की ज़िंदगी पर इस ब्रिटिश शासनकाल का इनके काम धंधों पर क्या असर पड़ा और इन्होंने किस प्रकार से इन सब का सामना किया या उनके खिलाफ विद्रोह किया, ये सभी विषय सामग्री हमारे आज के इस अध्याय की है। तो चलिए इसमें हम अध्याय के अंतिम में एक आदिवासी नायक बिरसा मुंडा की कहानी के जरिए भी इनकी ज़िंदगी के सही मायनों को समझने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों, चलिए आइए शुरू करते हैं हम आज का अपना अध्याय। बच्चों, जैसा कि आपने अध्याय का नाम देखा, आदिवासी,दीकु और एक स्वर्णिम युग की कल्पना, तो हमें सबसे पहले आदिवासी शब्द के बारे में जानना होगा। उसके बाद हम दीकू शब्द के प्रयोग के बारे में जानेंगे कि ये किन लोगों के लिए किया गया है और स्वर्णिम युग से क्या अभिप्राय है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं आदिवासी कौन है। बच्चों, आदिवासी शब्द का प्रयोग किसी भौगोलिक क्षेत्र के उन प्रवासियों के लिए किया जाता है जिनका उस भौगोलिक क्षेत्र से ज्ञात इतिहास में सबसे पुराना संबंध रहा हो। आदिवासी शब्द दो शब्दों आदि और वासी से मिलकर बना है। इसका अर्थ मूल निवासी होता है। ये लोग प्राय प्राकृतिक वातावरण में प्राथमिक कार्यों जैसे कृषि, वन उत्पादन, पशुपालन, आखेट आदि के द्वारा अपना जीवन यापन करते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा बिरसा मुंडा के बारे में जानते हुए अपनी विषय सामग्री को आगे बढ़ाएँगे और बिरसा मुंडा के बारे में विस्तार से अध्याय के अंत में हम चर्चा करेंगे। बच्चों, बात अठारह की है कि बिरसा नाम के एक आदमी को झारखंड में छोटा नागपुर के जंगलों और गाँव में घूमते देखा गया। यहाँ चित्र में भिन्न भिन्न आदिवासी समुदायों के इलाकों की जानकारी दी गई है, जिनमें छोटा नागपुर की जनजातियाँ संथाल, मुंडा और उरांव आदि के नाम देखे जा सकते हैं। लोग कहते थे कि उसके पास चमत्कारी शक्तियाँ हैं। वह सारी बीमारियाँ दूर कर सकता है और अनाज की छोटी सी ढेरी को कई गुना बढ़ा देता था। बिरसा ने खुद यह ऐलान कर दिया था कि उसे भगवान ने लोगों की रक्षा और उनको दीकुओं यानी कि बाहरी लोगों की गुलामी से आज़ाद करने के लिए भेजा है। कुछ समय के भीतर हजारों लोग बिरसा के पीछे चलने लगे। वे उसे भगवान मानते थे। उन्हें यकीन था कि वह उनकी समस्याएँ दूर करने आया है। यह चित्र ध्यान से देखें, बिरसा मुंडा का है। बिरसा का जन्म एक मुंडा परिवार में हुआ था। मुंडा एक जनजातीय समूह है जो छोटा नागपुर में रहता है। बिरसा के समर्थकों में इलाके के दूसरे आदिवासी संथाल और उरांव भी शामिल थे। ये सभी अपने आसपास आ रहे बदलावों और अंग्रेजी शासन के कारण पैदा हो रही समस्याओं से बेचैन थे। उनकी परिचित जीवन पद्धति नष्ट होती दिखाई दे रही थी, आजीविका खतरे में थी और धर्म धर्म छिन्न भिन्न हो रहा था। बिरसा किन समस्याओं को हल करना चाहता था? जिन्हें दीकू कहा जा रहा था, वे बाहरी लोग कौन थे? उन्होंने इलाके के लोगों को गुलाम कैसे बना लिया था? अंग्रेजों के राज में आदिवासियों के साथ क्या हो रहा था? आदिवासियों का जीवन किस तरह बदल रहा था? इस अध्याय में हम ऐसे ही कुछ सवालों पर विचार करेंगे। आओ हम आदिवासियों की ज़िंदगी से जुड़े कुछ मुख्य पहलुओं पर चर्चा करते हैं। ज़्यादातर कबीलों के रीति रिवाज और रस्में ब्राह्मणों द्वारा निर्धारित रीति रिवाजों और रस्मों से बहुत अलग थी। इन समाजों में ऐसे गहरे सामाजिक भेद भी नहीं थे जो जाति पर आधारित समाजों में दिखाई देते हैं। एक कबीले के सारे लोग कुटुंब के बंधनों में बंधे होते थे, लेकिन इसका यह मतलब भी नहीं है कि आदिवासियों के बीच कोई आर्थिक और सामाजिक फ़र्क नहीं था। बच्चों, आदिवासियों के बीच फ़र्क कई तरह से देखने को मिलता है। यहाँ पर हम आदिवासियों के आर्थिक फ़र्क का अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत चित्र में आप उड़ीसा के डोंगरिया कंध कबीले की महिलाएँ बाजार जाते हुए नदी से गुजर रही हैं को देख सकते हो। तो आइए देखते हैं जनजातीय समूह किस तरह जीते थे। 19वीं सदी तक देश के विभिन्न भागों में आदिवासी तरह तरह की आर्थिक गतिविधियों में सक्रिय थे, जैसे झूम खेती, शिकार, संग्रह और पशुपालन आदि। झूम खेती। बच्चों, ज़्यादातर आदिवासी समुदाय झूम खेती करते थे। झूम खेती घुमंतु खेती को कहा जाता है। इस तरह की खेती अधिकांशतः जंगलों में छोटे छोटे भूखंडों पर की जाती थी। ये लोग ज़मीन तक धूप लाने के लिए पेड़ों के ऊपरी हिस्से काट देते थे और ज़मीन पर उगी घास फूस जलाकर साफ कर देते थे। इसके बाद वे घास फूस के जलने पर पैदा हुई राख को खाली ज़मीन पर छिड़क देते थे। इस राख में पोटाश होती थी, जिससे मिट्टी उपजाऊ हो जाती थी। वे कुल्हाड़ों से पेड़ों को काटते थे और कुदालों से ज़मीन की ऊपरी सतह को खुरच देते थे। वे खेतों को जोतने और बीज रोपने की बजाय उन्हें बस खेत में बिखेर देते थे। जब एक बार फसल तैयार हो जाती थी तो उसे काटकर वे दूसरी जगह के लिए चल पड़ते थे। जहाँ से उन्होंने अभी फसल काटी थी, वह जगह कई साल तक परती पड़ी रहती थी। बच्चों, परती से अभिप्राय है कुछ समय के लिए बिना खेती छोड़ दी जाने वाली ज़मीन, ताकि उसकी मिट्टी दोबारा उपजाऊ हो जाए। घुमंतु किसान मुख्य रूप से पूर्वोत्तर और मध्य भारत की पर्वतीय व जंगली पट्टियों में ही रहते थे। इन आदिवासी समुदायों की ज़िंदगी जंगलों में बेरोक टोक आवाजाही और फसल उगाने के लिए ज़मीन और जंगलों के इस्तेमाल पर आधारित थी। वे केवल इसी तरीके से घुमंतु खेती करते थे। शिकार और संग्रह। कुछ शिकारी और संग्राहक भी थे। बहुत सारे इलाकों में आदिवासी समूह पशुओं का शिकार करके और वन्य उत्पादों को इकट्ठा करके अपना काम चलाते थे। वे जंगलों को अपनी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी मानते थे। उड़ीसा के जंगलों में रहने वाला खोंड समुदाय इसी तरह का एक समुदाय था। इस समुदाय के लोग टोलियाँ बनाकर शिकार पर निकलते थे और जो हाथ लगता था उसे आपस में बांट लेते थे। वे जंगलों से मिले फल और जड़ें खाते थे। खाना पकाने के लिए वे साल और महुआ के बीजों का तेल इस्तेमाल करते थे।
साल एक पेड़ है। बच्चों, महुआ एक फूल जिसे खाया जाता है या शराब बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इलाज के लिए वे बहुत सारी जंगली जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करते थे और जंगलों से इकट्ठा हुई चीज़ों को स्थानीय बाज़ारों में बेच देते थे। जब भी स्थानीय बुनकरों और चमड़ा कारीगरों को कपड़े व चमड़े की रंगाई के लिए कुसुम और पलाश के फूलों की ज़रूरत होती थी तो वे खोंड समुदाय के लोगों से ही कहते थे। तो बच्चों, आप सोच रहे होंगे कि इन समुदायों को चावल और अन्य अनाज कहाँ से मिलते थे? तो कई बार तो ये चीज़ों की अदला बदली से काम चल जाता था। वे अपने कीमती वन उत्पादों के बदले ज़रूरत की चीज़ें ले लेते थे। कई बार उन्हें ज़रूरी चीज़ें खरीदने के लिए अपनी मुट्ठी भर आमदनी का सहारा लेना पड़ता था। उनमें से कई लोग आसपास के गाँवों में नौकरी भी करते थे। कोई बोझा ढोता था तो कोई सड़क निर्माण कार्यों में नौकरी करता था। कई आदिवासी खेत मजदूर थे। जब वन उत्पाद कम पड़ जाते थे तो आदिवासियों को मजदूरी के लिए ज़्यादा भटकना पड़ता था, लेकिन उनमें से बहुत सारे समुदाय जैसे मध्य भारत के बैगा औरों के लिए काम करने से कतराते थे। बैगा खुद को जंगल की संतान मानते थे, जो केवल जंगल की उपज पर ही ज़िंदा रह सकती है। मजदूरी करना बैगाओं के लिए अपमान की बात थी। जो चीज़ें आसपास पैदा नहीं होती थी, उन्हें हासिल करने के लिए आदिवासियों को खरीद फरोख्त भी करनी पड़ती थी। इसकी वजह से वे कभी-कभी व्यापारियों और महाजनों पर आश्रित हो जाते थे। व्यापारी बेचने की चीज़ें लेकर आते थे और भारी कीमत पर चीज़ें बेचते थे। सूदखोर महाजन भी आदिवासियों को कर्जा तो देते थे, लेकिन उसका ब्याज बहुत ज़्यादा होता था। इस तरह बाजार और वाणिज्य ने आदिवासियों को कर्ज और गरीबी में धकेल दिया था। लिहाजा वे महाजनों और व्यापारियों को बाहरी शैतान और सारी मुसीबतों की जड़ मानते थे, यानी इन्हीं लोगों को यहाँ दीकू कहा गया है। पशुपालक आदिवासी कुछ जानवर पालते थे। बहुत सारे आदिवासी समूह जानवर पालकर अपनी ज़िंदगी चलाते थे। वे चरवाहे थे जो मौसम के हिसाब से मवेशियों या भेड़ों के रेवड़ लेकर यहाँ से जाते थे, रहते थे। जब एक जगह घास ख़त्म हो जाती थी तो वे दूसरे इलाके में चले जाते थे।
पंजाब के पहाड़ों में रहने वाले वन गुज्जर और आंध्र प्रदेश के लबाड़िया आदि समुदाय गाय भैंस के झुंड पालते थे। कुल्लू के गद्दी समुदाय के लोग गडरिये थे और कश्मीर के बकरवाल बकरियाँ पालते थे। बच्चों, यहाँ जो रेवड़ शब्द का प्रयोग हुआ है, रेवड़ का अर्थ झुंड से है, भेड़ों के झुंड। स्थायी कृषि। कुछ जनजातीय लोग एक जगह स्थायी कृषि करते थे। 19वीं सदी से पहले ही बहुत सारे जनजातीय कबीले एक जगह टिक कर खेती करने लगे थे। वे बार बार जगह बदलने की बजाय साल दर साल एक ही जगह खेती करते थे। वे हलों का इस्तेमाल करने लगे थे और धीरे धीरे उन्हें ज़मीन पर अधिकार भी मिलते जा रहे थे। बहुत सारे समुदायों में छोटा नागपुर के मुंडाओं की तरह ज़मीन पूरे कबीले की संपत्ति होती थी। कुल के सभी सदस्यों को उन मूल निवासियों का वंशज माना जाता था, जिन्होंने सबसे पहले आकर ज़मीन को साफ किया था। लिहाजा ज़मीन पर सभी का बराबर हक होता था। फिर भी अक्सर ऐसा होता था कि कुल के कुछ लोग औरों से ज़्यादा ताकत जुटा लेते थे, कुछ मुखिया बन जाते थे और बाकी उनके अनुयायी होते थे। जो ताकतवर होते थे, वे खुद खेती करने की बजाय अक्सर अपनी ज़मीन बटाई पर देते थे। ब्रिटिश अफसरों को गोंड और संथाल जैसे एक जगह टिक कर रहने वाले आदिवासी समूह शिकारी संग्राहक या घुमंतु खेती करने वालों के मुकाबले ज़्यादा सभ्य दिखाई देते थे। जंगलों में रहने वालों को जंगली और बर्बर माना जाता था। अंग्रेज़ों को लगता था कि उन्हें स्थायी रूप से एक जगह बसाना और सभ्य बनाना ज़रूरी है। तो बच्चों, यहाँ हमने जाना कि आदिवासी समुदाय किस प्रकार से अलग अलग आर्थिक गतिविधियों द्वारा अपना जीवन यापन करते थे। तो आइए अब हम जानने का प्रयास करते हैं कि विभिन्न प्रकार के समाजों में रहने वाले लोगों की काम और समय के बारे में समझदारी एक जैसी नहीं होती थी। विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाले घुमंतु आदिवासियों और शिकारियों की ज़िंदगी एक खास क्रम और मर्द औरत के बीच कामों के बंटवारे से चलती थी। ब्रिटिश मानव विज्ञानी वेरियर एल्विन ने 1930 और 1940 के दशकों में कई साल मध्य भारत के बैगा और खोंड समुदायों के बीच बिताए थे। बच्चों, मानचित्र में आप दोनों समुदायों के क्षेत्रों को देख सकते हो। एल्विन द्वारा लिखित निम्नलिखित अंशों को पढ़कर इस समयक्रम और कामों के बंटवारे को समझा जा सकता है, जिसका शीर्षक शिकार का वक्त, बुआई का वक्त, नए खेतों में जाने का वक्त है।
चैत में औरतें इकट्ठा करने और बचे कुचे ठूंठों को काटने जाती थी। पुरुष बड़े पेड़ों को काटते थे और शिकार पर जाते थे। शिकार पूरे चाँद के समय पूर्व से शुरू होता था। शिकार के लिए बाँस के फंदों का इस्तेमाल करते थे। औरतें सागो, इमली और मशरूम, जिसे कुकुरमुत्ता भी कहते हैं, आदि फल बीन कर लाती थी। बैगा औरतें या तो केवल जड़ें या कंद इकट्ठा करती हैं या महुआ के बीज इकट्ठा करती हैं। मध्य भारत के आदिवासियों में बैगाओं को सबसे अच्छा शिकारी माना जाता था। चैत के बाद बैसाख। बैसाख में जंगलों को जलाया जाता था। औरतें अधजली लकड़ियों को ईंधन के लिए बीन लेती थी। आदमी शिकार पर जाते रहते थे, लेकिन गाँव से दूर नहीं जाते थे। इसके बाद जेठ में बुआई होती थी और शिकार चलता रहता था। आषाढ़ से बादों तक मर्द खेतों में काम करते थे। कवार में फलियाँ आने लगती थी और कार्तिक कुटकी में पक जाती थी। अगहन में सारी फ़सल तैयार हो जाती थी और पूस में फटकन किया जाता था। नाच गाना और शादियाँ भी पूस के महीने में ही होती थी। माघ में पुरुष नए बेवड़ की तरफ़ चल देते थे। बच्चों, बेवड़ से अभिप्राय है मध्य प्रदेश में घुमंतु खेती। इस दौरान शिकार व चीज़ों का संग्रह ही जीने का मुख्य साधन होता था। यह चक्र पहले साल का होता था। दूसरे साल शिकार के लिए ज़्यादा समय मिल जाता था, क्योंकि केवल कुछ फ़सलों की ही बुआई कटाई होती थी। क्योंकि भोजन काफ़ी होता था, इसीलिए पुरुष बेवड़ों में ही रहते थे। तीसरे साल में भोजन के लिए वन उत्पादों की भी ज़रूरत पड़ने लगती थी। यहाँ यह चित्र जो दिखाया जा रहा है, एक ईंधन की लकड़ी ले जाती हुई संथाल महिला का है, जो बिहार से है। बच्चों, ध्यान देने वाली बात यह है कि वन उपज इकट्ठा करने के लिए बच्चे भी अपनी माओ के साथ जंगल में जाते थे। तो बच्चों, ये था हमारा आज का अध्याय, आदिवासी,दीकु और स्वर्णिम युग की कल्पना, जिसमें आपने अच्छे से जाना कि आदिवासी कौन लोग होते हैं, उनका क्या काम धंधा होता है और इसमें आपने दीकू शब्द को अच्छे से पहचाना कि आदिवासियों के लिए दीकू का क्या मतलब था। तो बच्चों, आपने आदिवासियों के प्राकृतिक तौर पर जीने के तरीकों को उनके स्वर्णिम युग के रूप में जाना। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।